लाज जो कुशन कराया था हो गया मैं एक मिंट जरा मेरा लास्ट आंसर बताए तो हम लोगों ने एक लाइन ले ली थी याद है कुशन इस तरह से था कि एक लाइन है ये बात सबको बता थी ये वाला पॉइंट अपने हाम में एक को माज जीरो है ये वाला पॉइंट अपने हम लोगों लिया था अच्छा ये पॉइंट दो था ना जिसने इंटरसेप्ट काटा था M1 इस्टो M2 में ठेके ना इस पॉइंट के इसाब की दाब में क्या चलदा था अच्छा ये वला पॉइंट अफ लोगों ने कितना लिया था X1 Y1 X1 Y1 M1 इस्टो M2 में डिवाइड गर रहा है अच्छा ये सीन था है न बई अच्छा आप में से किसी को अगर घ्यान हो तो X1 की वैल्यू क्या निकली थी X1 की वैल्यू निकली थी M1 M2 A डिवाइड भाइड नीचे कितना M1 प्लस M2 रइट है उसी प्रकार से Y1 की वैल्यू निकली थी M1 B अप आउन में नीचे कितना M1 प्लस M2 रइट है मेरे को बस अब पांच में आप रिदम आजो है ना अपन जितना टाइमिंग उतना तक पढ़ूंगा पढ़ेंगे जितना अपन पढ़ते बस उतना ही ठीक है ना और मैं आपको बता दो हूँ कमजिम नहीं नहीं करते हूँ अभी मैं 60% डाउनलोड करा दूँ अच्छा 60% बस मुझे मेरी स्पीड पर चलने देना अप ठीक है ना मेरी स्पीड पर चलने देना अप अच्छा यह अपने पास में X1 है यह अपने पास Y1 है सब को पता है पूरी कानी में इस लाइन का इस लाइन की असली फोटू जो आती है वो आती है X upon A plus Y upon B is equal to 1 ठीक है what I need to put I need to put A A की value रगता है अच्छ और अगर आपने से किसी को बुरा ने लगए तो X1 की value रखता हूं क्यों नहीं रख सकता है आपने से किसी पता है यह X1 Y1 point इस पे है अच्छा अगर X1 Y1 point इस पे है तो इससे satisfy भी करेगा X1 upon A plus के अंदर कितना Y1 upon B is equal to 1 यहीं है ना खेल हाँ मैंने पिछली बार भी तो आ जाय था ठीक है ना अच्छा हाँ मैं भी होई करने वाला हूं अब दीरे जीरे में आजाओ मैं मैं जो सब किसी चीज पर याद दिला रहे हैं यह देखिए आप मैंसे सभी लोगों ने पहले X1 की value रखी थी X1 की value अगर आप रखोगे ना तो M1 A upon M1 plus M2 यहां पे M2 B upon M1 plus M M2 finally क्या होगा है किनी M1 plus M2 LCM आजाएगा वो इधर आजाएगा ठीक उससे क्या हो जाएगा यहां पर कितना हो जाएगा M1 A M sorry M2 A plus में कितना M1 B A से कट जाएगा B से B कट जाएगा M1 plus M2 is equal M1 plus M2 मने 1 is 2 1 proof हो जाएगा और उसमें कोई मज़ा नहीं आएगा तो पीजली बार हम लोग यहीं चमत कार कर रहे थे जबकि हम लोगों ने last में जाते हैं ते decide किया था कि instead of putting X1 and Y1 will put A and B अगर किसी बालग ने A और B put किया तो यहां से उसको मिलेगा X upon में ठीक है ना X upon में कितना A के पे कितना लिख दूँ M1 plus M2 बहुत बढ़िया अच्छा नीचे की तरफ कितना M2 A और अल्रेड़ी एक A मौजूद है या नहीं है अच्छा एक ही value रखिए गया शौर है अच्छा तो यह इस A में A आएगा क्या फिर X1 आएगा यहां पर X1 आएगा यह नीचे X1 आएगा अच्छा यह अटा दूँ हाँ यहां पर क्या लिखू नीचे X1 शौर हैं मतलब मैं अभी थोड़ी ज़री तक मैं अपनी रिदम प यह कई नहीं पुदा सकते हैं आप लोग confuse कर रहे हों सीडी बात ठीक हैं अगर किसी ने दिमाग लगा लिया तो M1 प्लस M2 इंटू कितना X1 अपॉन में कितना M2 रटड़ वई तो अब आप A की value पूट करेंगे ना तो यहां पर पूट क्या होगा M2 इंटू में यह वाली कितना 1 क्या नीचे A नीचे अच्छा सॉरी सॉरी हाँ यह मेरे ज़्या प्रिंटिंग मिस्टेक सही गलत जगह रख दिया पुट गलत जगह कर दिया बात सहीं करते करते खना अलग चला गया अलग X अपॉन में A की जगह पर जैसे value पूट करी M1 प्लस M2 ठीक है ना इंटू में कितना X1 इंटू में कितना M2 और प्लस में कितना Y इंटू में ठीक है ना M1 अपॉन में नीचे कितना M1 प्लस M2 इंटू Y1 एक ओड़ों कितना 1 यहा ना बई फाइनली अपने पास में अंसर क्या बच जाएगा अपने पास में एंसर बच जाएगा देखो कुछ एंसल एंसल नहीं होगा यहां से दोनों में से common आजएगा M1 प्लस M2 जो की इधर आजएगा M1 प्लस M2 रइट है भई अच्छा यहां से क्या दिखने लग जाएगा यहां से आपको दिखने लग जाएगा M2 X अपन में नीचे कितना X1 और यहां पर कितना दिख जाएगा M1 Y अपन Y1 ठीक है और यह मेजरली यूज जो फार्मूला होई है ठीक है ना अच्छा मैं आपको जो चीज बदाने वाला था ना कल के दिन में वो यह बदाने वाला था कि क्रॉश्चन इस तरह से उठेगा क्रॉश्चन वो बिफर्यक्ट एर प्रोज्चन इस प्रोज्च्ट इस क्रॉश्चन वाला था इस एekk kanpad था revenue ल 누나 थांव Cafe !!! ठीक ना दिवाट इवाट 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 इवा तोल्स तिकन आपबीयो ang तूनियate axis तोल्स तिकन च नइ सार्च तथे जूल किlo 2। 3. विद तोल ? विद एग्यशन वे अल्हें ठीक है अच्छा उमीद है आपने सभी लोगों को जिन लोगों ने ये कॉश्छन लिख लिए उने पता होगा ये कोई लाइन है इंटरसेप्टेट बीट्वीन या ना इंटरसेप्टेट बीट्वीन किसी को या दो तो अपन लोगों ने एक वर्ड यूज किया था इंटरसेप्टेट पार्ट बीट्वीन एक्सेज ये था अच्छा इसको कोई लाइन पॉइंट आया कौन सा पॉइंट है 3,-4 वो इसको किस रेश्य में डिवाइड कर गया तो क्या था है अगर एक्वेशन ओफ लाइन की बाद चलेगी तो बुस मुझे करना गया पूरी कानी के अंदर यहाँ पर पुट कर दूँ है ना तो अपने को ध्यान हो तो अगर इसकानी के अंदर अगर देखा था है तो M1 की जगे पे तो क्या गुझ गया 2 और M2 की जगे पे कितना लग गया 3 तो अगर देखा था अंदर लाइन क्या थी M2X अपॉन X1 तो M2X का मतलब कितना हो गया 3 X अपॉन X1 की जगे कितना ह अच्छा और प्लस में कितना M2Y, M2Y का मतलब 3Y, अपान में कितना Y1, बोले तो अब अगला कुश्यन आप कर दो, ठीक है ना, if intercepted part of line, ठीक है, if intercepted part of line is bisected by, bisected by 2,3, ठीक है, then, line equal to, question mark, हाँ बई, यह bisected का मतलब क्या होता है, bisected माने, 1 is 2,1, तो M1 प्लस M2 की जगे तो क्या लग जाएगा, 1,1, वैल्यू पुट गरो, एक बार आप ही निकाल लो, answer क्या है, फार्मूले में तो बनना क्या रखना और करना क्या है, हो जाएगा, हो जाएगा, होगा, बनना लिए, next point बाजू, क्या answer क्या लिखूं, बोलो, M2X का मतलब 1X, 1 in 2 में X divided by नीचे कितना, M2, है ना, नही, sorry, X2, बोले तो 2 plus के अंदर कितना, 1 in 2 Y divided by, 3 is equal to कितना, 1 plus 1, है ना भी, तो finally it is, कितना 3X, plus में कितना, 2Y is equal to में कितना, 12, है ना, कोई मुश्किल काम नहीं, अगे नहीं, अपने क्या theory बना ली, तब उसके बाद में क्या पंगा है, next point में जाते हैं, है ना भी, next point लिख लिए जिखा, normal form, है ना, normal form में लिख लिजिगा, ठीक है, एफ पर्पेंडिकुलर द्रान फ्रम और इसन, एफ पर्पेंडिकुलर द्रान फ्रम और इसन, dele Hein a perpendicular drawn from origin makes alpha angle makes alpha angle with x-axis if perpendicular drawn from origin makes alpha angle with x axis , taku gina then then equation of line will be then equation of line will be x cos alpha plus y sin alpha is equal to p x cos alpha plus y sin alpha is equal to p . यहांपे यह जो अलपा एंगल है यह वला यह जिरो से टूपाई के बीच में कुछ भी हो सकता है it can take any value all four quadrant open ठीक है लिख लिया अब आगी की बात करते हैं ठीक है इस में लिख ली जिपला हो यहां पर लिखने के बाद में इतना जरूर लिख लिख लीन हूं हो गया अच्छा अब जरा इसको जरा समझा भी देता हूं देखे यह वाला पॉइंट जो है ना डाइग्रम वही है आप भी भी हमने कुछ नया नहीं किया बस यह के लाइन यूज आ रही थी इंटरसेक्ट वाली फॉर्मेट थी यह वाला पॉइंट आज भी आपके लिए 0 है आपने सबी लोगों को यह पता है कि यह लेंथ अपने आप में आज भी कितनी है यह वाली लेंट अपने आप में आज भी कितनी है रेट अभी पूरी कानी में A और B यह है अच्छा यह अगर A और B है ना तो यह alpha angle बन रहा है अच्छा यह अगर alpha angle बन रहा है तो आपको पता ने कि यह 90 है alpha के just सामने वाली side क्या होगी perpendicular यह वाली side क्योंगी base तो P is base और यह क्या हो गया hyperneus तो अपने पास P और A वाले बला है जिसका हूं लब यह कि मैं कह सकता हूं कि P upon A इस गुड़ कितना हो गया cos alpha P upon A is गुड़ कितना हो गया cos alpha अच्छा अब इधर वाले angle की बारे मात करता हूं इधर वाले angle यह अगर alpha है तो यह बच्चा वा एंगल कितना हो गया 90 minus alpha अच्छा 90 minus alpha अगर यह वाले angle है तो सामने वाले परपेंडिकुलर हो गया अच्छा यह अगर परपेंडिकुलर हो रहा है तो आपको यह भी बता होगा कि आपके पास में अभी क्या available है base और यह दर से क्या available है hypotenuse आज भी base और hypotenuse ही available है तो अगर इस वाले triangle की बात करता हूं तो P हो गया base यह हो गया hypotenuse तो मेरे लिए P upon B इस गड़ू कितना हो गया cos में कितना 90 minus alpha अच्छा cos 90 minus alpha बोले तो sin alpha रेट है तो अगर देखे था तो एक सीड़ू यहां कितना लिख दो sin alpha इस गड़ू कितना हो गया P upon B अच्छा अगर मैं आपको याद दिलाओ तो यह वाली line जो है इस line की equation होती है x upon कितना A y upon में कितना B is equal to में कितना 1 एक बर जरह A की value यहां से बताओ A की value A is equal to P upon cos alpha रेट है भी तो मैं यहां लिख दो x upon में नीचे कितना A की जगए कितना A की जगए A को इदर उचका दो तो P upon cos alpha तो P यहां जाएगा और यहां क्या हो जाएगा cos alpha plus Y upon B की जगए सोच सकते हैं B की जगए B की जगए कितना हो जाएगा बोलो P upon sin alpha is equal to 1 तो आपने से कितना लोग समझ गए कि इसका मतलब यह कि जिसन P ल से मागया तो यह वाली जो format है आजाएगी कि ने आजाएगी X cos alpha plus Y sin alpha is equal to P proof हो गया ठीक है माने यह चीज यहीं से कहीं सब प्रगट होई थी ठीक है अगला point अगले कुश्चिन मादें अना next question क्या करते है next question क्या करते है find EOL having distance from 0 0 is equal to 5 from 0 0 is equal to 5 ठीक है and angle is 30 degree for P P के लिए angle कितना है 30 degree तो आप में से कितने लोग समझगे P के लिए angle बोलेता हूँ alpha alpha पढ़ा है अपने बाग 30 degree और equation क्या होती है X cos alpha plus Y sin alpha is equal to P आप देखों आपके सब पढ़ा है आप में से किसे बता है यह origin से distance का क्या हुआ length of perpendicular बोले तो P एक नहीं गिवन है सीधी सीधा शब्दों P is equal to कितना दे रहा 5 and alpha is equal to कितना दे रहा 30 degree use करूँ आप तो direct बदाओ कितना हुआ X cos alpha plus Y sin alpha alpha कि जएके कितना पूट करूँ 30 यहाँ पे कितना पूट करूँ 30 is equal to कितना 5 खतना question solve कर लो next question अगला question ठीक है हाँ जी साब next next question है अगला question है find equation of the line having 60 degree angle 60 degree angle taken up for P and area of triangle is equal to 54 root 3 made by line and coordinate axis अब मैं आपको ये चीज़ समझाने चापता हूँ ये question है बहुत जानबूज के लिए आज़ा पता है ये वाले जो question अपर लोकों ने लिया है ये बहुत सोच समझ के लिए हो question है ये प्रोटोकॉल में नहीं है मैं आपको होता हूँ ये सरभ बनसल का से इसके notes वाले प्रोटोकॉल है मैं इसके beyond जाजा करके कितना खेल रहा हूँ आपके समने अपने आप ही रात जाएगा मैं जब भी इसके बाहर आ रहा हूँ ना तो वो चीजे जो आप अब आप देखो इसके अगला question ये हो सकता था ठीक है ये हो सकता था अब ये question और अगले question में कितना फर्क है समझ रहे हैं इसके बाद में यह कुशिन करना है यह कुशिन करना है और में बाहर आ जाता है ठीक है और हम लोग देखो अगले कुशिन में कहा खड़े हैं मैं इसलिए बता रहा हूं अकलो बहुत out of scene जाके खेल रहे हैं कही जगे तक कि आपको लिटरली रियल टॉम्स में जो इसके कुश इसके बाद में बात कर रहा हूं यह तो पी है ठीक है और यह वाल एंगल इस कितना 60 डिग्री है और आपको पता दाल गया होगा यह तो ट्रेंगल बनके आ रहा है इसका एरिया कितना 54 रूट 3 है वो कोई बहुत बढ़ा इस्शु नहीं है ठीक है ना अच्छा आप में सब अच्छा पता है इस ट्रेंगल का एरिया इस पर हाफ एबी होगा होगा अच्छा if it is हाफ एबी यह अपलब प्रॉलम वाट प्रॉलम कि अपर जिए थैट कि आप पर और पास बीकिश को सिर्फ यह पढ़ा कि कि आ कि उसको 60 डिग्र बनता है है लेकिन अच्छा लेकिन के area होता कितना triangle का area होना चीज़ था half a भी होना चीज़ था अच्छा लेकिन मैं तो आपसे और भी अच्छी बाग बोल रहा हूँ half into a की जगह पर ठीक है ना आप में सब्सक्राइब यादा है आपको a की जगह कितना बनना है p by cos alpha लिख दू तो a की जगह कितना p upon cos 60 degree यादा किया आपको अच्छा इंटू में कितना p upon में कितना sin 60 degree and that is what that is 54 root 3 क्या क्या है बाद पकड़ में आगी आपको इसका मतलब यह कि अपन इसको कह सकते हैं कि that is all equivalent to what 54 root 3 अब आपको logic समझ में आया होगी अगर मुझे यह सब नहीं पता होता मालों में skip कर जाओ तो मुझे कितना नुकसान होता है मैं direct p तक कौंच ने के जरीए घतम कर गया फिला इतनी भी दूर की बड़ी बात नहीं होगी cost 60 का मतलब कितना होता है half तो यह तो दोना अपस में लड़ लिए इदर कितना है root 3 by root 3 by 2 का 2 by root 3 हो गया हाँ यह ना 2 by root 3 मतलब हो गया कितना 54 root 3 into में कितना 2 by root 3 कर दो 2 upon कितना नीचे root 3 root 3 root 3 cancel out और सबको पता है यह कितना हो गया p square अच्छा यह कितना हो गया 10 कुछ रगया क्या हाँ तो p square बरबर कितना हो गया 108 108 का मतलब कोई near about आदमी है का इसके नहीं आने दो ना आप क्यों कगली मार हो पी इसकाटो में देखो एक तो 108 का मतलब 12 root 9 होता है 12 root 9 होता है यह 36 into 3 तो नहीं होता कहीं अच्छा यह root 3 उपर दाएगा क्या 3 root 3 by 2 root 3 by 2 अच्छा बेलकोल नहीं आ गया हा लीजे ना प्रिंटिंग मिस्टेक नहीं है यह तो एराड है 54 root 3 into में कितना रूट 3 by 2 सही बई अच्छा यह अगर कैंसे लोट होता है it becomes 27 into 3 27 into 3 का मतलब P is equal to कितना गया 9 P is equal to plus minus 9 आथा जिसमें अपन P को 9 ले लिया अच्छा पी is equal to 9 हो गया तो मैरे पास एक चीज़ और भी पढ़ी है alpha equation of line निकलने क्या मेरी जोरत है क्या बोलो क्या लिखू एक्स बोलो न कॉस कितना 60 plus y sin 60 is equal to both about 9 9 question line अगला question हाजो हाँ अब ये question हाँ ये question on this line क्या आप ये question कर सकते करके लोगे नेक्स्ट पहली बंद मिलाएं पान इससे किते लोगों ने बना लिया तो मिलों हाँ पहला काम क्या करना है 3x माइनस का 4y अच्छा इस उकल टो कितना इसमें क्या किया इधर की तरफ बनाया और यह सब कर चुके हम लोग है ना अगला कुश्यन डबल इंटरसेट पॉर्म अरे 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 हाँ अब पीछे चलो किते लोगों को याद आ गया वाई सगल तो अरे अरे हाँ अपने अगले कुशन का अंसर लगा है अब यह तो इंटरसेट की जगे डबल इंटरसेट कर दो और इंटरसेट फॉर्म कई बच्चे निकाल चुके हैं वो वेट में चले जाए है मेरे को बता है मैंने देख लिया intercept form निकाल चुके हैं कही जने वो बता दे किसी का हुआ अड़ाँ ये तो ये तो double intercept form आईए single intercept form पर चलने है ना single intercept form क्या गथी intercept form किसी को दियाने इसको intercept form कैसा बनेगा 4y is equal to कितना 3x minus 5 इसको जड़ लाया हूँ अच्छा प्लस 5 ये हाँ ये हो गया अच्छा दूसरी बात y is equal to में कितना 3x4 plus 5x4 है ना भई क्या क्या है ये हो गया अच्छा को ये m बताएगा इसमें अच्छा अब normal form प्याते है normal form कौन सी वली x cos alpha plus y sin alpha is equal to p है ना अब ये कैसे बनाते है normal form चलो देखते है बनाओ अब सुनना व्यान से चलो पहले हो गया तो नहीं नहीं आप ऐसे डून के लाओगे ना ये proper रस्ता नहीं हो तो किसी तरह जुगाड हो गया proper रस्ता पकड़ो अब c को कैसे करना है normal form बनाने के लिए क्या करो ये 3x minus 4y को यहीं पकड़े रखो is equal to minus 5 करो ठीक है ना जैसे याँ पेसे लिख ले ना उसके बास सुनना बहुत ज्यान से ठीक है ये जो लिखा है ना c ये c लिखा है ना c ax plus by is equal to c ये c को positive बनाओ इसको positive बनाए ठीक है कैसे बनाओ सर मिटाबू minus नहीं minus से multiply कर ये minus हो गया यहाँ पे कितना हो जाए का minus 3x यहाँ पे कितना हो गया plus का 4y पहला काम कर हो गया अब भी मन के अंदर ये तो first step हुआ second step क्या है second step है अंडूट a square plus b square से divide ठीक है बच्चा दिमाग लगर अभी भी काम से गुजगिया है इसमें कुछ नहीं एक ही जगे क्या है 3 तो minus 3 का square plus के अंदर कितना plus में 4 का square से divide एक तरह से ये कहना चाहरे है और 3 का square 9 और ये 16 25 का 5 माने 5 से divide कर दे तो जैसे मैं 3x divide by 5 करूँगा plus में 4y divide by 5 करूँगा is equal to 1 फेटा ये हो जाएगा है न बई ये जो बन के आएगा न ये आपका intercept form है अब जरा समझना इसमें ये x है और ये जो लिखा है ये जो लिखा है न ये cos alpha है ये जो लिखा है न ये sin alpha है तो ये क्या चीज है P पी नहीं है अब और जंग से सुनना मैं क्या बुला है ये P है है तो P लेकिन ये origin से distance है origin से distance किसकी line की याद है आपको origin से distance of line कितनी छोटी बात है perpendicular distance from line आप लोगों भी ये बात यहाँ समझ में आनीची कि हाँ ये काम की चीज है पात पकड में ही आपने divide by 5 किया अंडूरूट A square प्लेस B square से divide कर दिया divide करते ही ये सथ समझ गया ठीक है काम की चीज है हमेशा ध्यान रगना C को positive रखे ही खेलना है बीना positive रखे ना खेले है ना नहीं आया ठीक है अच्छा अगले point पर चलें ये सब अपना देखावाए है ना अभी एक मिंट यान तक आने से पहले है ना अगले पर चलते है next अगला title ले रहा हूँ ठीक है इसमें नहीं है अच्छा अगले point पर ले रहा हूँ next point is okay point number six that is parametric form of a straight line right a parametric form of a straight line ready start current parametric form of a straight line most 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 important आपकी sheet का 30% area ये cover करता है 30% cushion और मैं आपको बताओं इतना जबरदस्ट की कईयों को हवा मीनी लगपती के cushion में हुआ गया है इसलिए मैं इसको बहुत ही force के साथ पढ़ता हूँ कि ये चीज तो तिरे को बहुत अच्छे पकड़ने आ जानी चीए ये क्या कानी है ये कानी है इस तरह की कि मान लीज़े कोई point यहां खड़ा है इस जगे और आपको पता है कि इस से pass out ओने वाल लैंड की equation ऐसी है ये कोई equation भी आपको पता है ठीक है ये point अगर इस जगे पर खड़ा है यहां रुका हुआ है तो आप चाहते हो इस point से 5 दूरी पर जो point है उसका value बताओ इस line पर इस से 5 दूरी पर कोई point है उसका value बताओ तब आपको यह मदद करेगा इससे होगा क्या इससे बहुत जबर्दस questions बनेंगे यह क्या है यह आपने से कई लोगों का जिनका यह vision बहुत strong है वह बहुत आसानी से इस चीजों को पकड़ पाते हैं जैसे मालनों आपको midpoint पता है और आपको पता है यह distance है न चार है तो midpoint से चार distance पर जो point हो वह आपको मिल गया आगे जागे उतनी दूरी पे पीछे वाला point भी discovered हो गया कि अब आपको बसे लिए किस लिए जरूरी है क्योंकि हमारी वाके में जरूरते हैं इसलिए को कोई point पता है किसी लिएन पर अब उसे सीज है ना तो मैंने आपको एक बेला पहले तो भी बता दिए क्यों जरूरता मेरी ठीक है और यह भी बता दिए कि बहुत इंपोटन चलिए आगे चलता है next point पे ठीक है एक्च्वल में क्या scene है ना इसका scene बतायता हूं सपोज कीजिए कोई line है वो यू जा रही है कोई line है वो इस तरह से जा रही है ठीक है अच्छा अब माली जे यह वाला point है यह point है यह point का नाम क्या है x1 y1 है क्या point है x1 y1 अच्छा इससे कुछ दूरी पे आर डिस्टेंस प कौन सा point है आर डिस्टेंस पर सपोज करो एक point है xy आपने ले लिया कोई भी अच्छानक से अगर यह आर डिस्टेंस पर point है तो आपने से हरे एक जने को जिसको भी फटा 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 कोई calculation आती है वो जानता है कि यह दूरी x-x1 हो गई है क्योंकि हम ऐसी बाते कर चुके ह आपकों को पता है यह दूरी y-y1 होगे से अच्छा अब और दिमाग लगाते हैं अब और दिमाग क्या लगा सकते हैं कौन सी यसी गुथी है ना जिसमें अपने इसको पूरे उल्जाग रख दें बुरी तरह से बच्चे ने दिमाग लगा है कौन साइसा तरीका है अब मै यह दिखते हैं इसके सामने वाला perpendicular हो गया तो आपने से हरे एक जणे को दिखने लग गया क्या देखने लग लगया क्या y-1 है ना upon r is equal to कितना is equal to मेh sin α दिख्या अच्छा उसी प्रकार से यह हो गया base और r हो गया hypertension और base upon hypertension कितना हो गया cos α रहट है तो यह कितना हो गया x-1 divided by R, रैट है, बच्छे ने फिर दिमाग लगा है, इनको मिलाओं कैसे, मिल गया ना, गौर से देखना, कैसे, मैं दुनिया को चिला चिला के कैसे कह सकता हूं, X minus X1 upon cos alpha is equal to Y minus Y1 upon sin alpha is equal to R, बिल्कुल, is equal to R, और ये जो है ना, this is parametric form of the line, ये भी line है, हाँ line है, मस् चीज़ आप जबर्दस चीज़ है, वरना इतना मोस तो मैं वैसे भी नहीं देता किसी को, ठीक है, कोई ऐसी चीज़ी नहीं, वैसे नजर में चड़े, लेकिन ये चीज़ी ऐसी है कि आपको पदद हो लेगा, क्या रहे हो, seat क्या, युदार क्या, उदर क्या, test paper वगेरा वगेरा, जुत एक काम की बड़ी बात, अचा ये ना, अब देखो जरा, इससे ये ही नहीं, जैसे माल लो, ठीक है, बच्चे के मन में आ गया, सर, आप तो कुछ और कह रहे थे, आप तो कह रहे थे, मैं इतनी दूरी का पॉइंट निकाल लोगे, क्या है, मतलब, है के नहीं, मैंने का एक्स की वेल्यू बोलता हूं, तिरे पास एक्स आ गया, देख, एक्स इस इकल टू, एक्स इस इकल टू, एक्स वन प्लस आर कॉस अलफा, आर तू खुद बताएगा, इतनी दूरी पे चीए, अलफा तेरको सरकार देगी, हर लाइन का अलफा पता होता दुनिया को, अरे, चीए, तो y-coordinate is equal to y1 प्लस rsin अलफा, ठीक है, and it is, मैंने काना, foremost important thing, बहुत ही काम की चीज़ है, मैंने काना, इसको मैं बिल्कुल lightly नहीं खेलता, मुझे पता है, इससे मेरे बच्चे की sheet बनेगी, पढ़ने वाला बच्चा जब sheet बनता है, तो उसकी एक अलगी feel होती है, आपको यकीन है न, एक बार के लिए exercise 2 ढाले न, multiple choice, ठीक है, आपको खुद ही feel आदे, तब ही साफ गई आपकी, 6 question है अगर, वो 6 के 6, आपके एक बार के लिए न, दिमाग में आ जाएंगे कि हाँ, point a point, और सारे के सारे line लगा के इससे बनते है, line लगा के, अकेरा खेलता ह one side, ठीक है, इससे लिए बहुत काम का है, अच्छा, इस मेंने एक बहुत ही important चीज काम करती है, उसका नाम है sign convention, sign convention, करें चर्चा, and what is this sign convention, ठीक है, मेरे को sing convention पढ़ने में आ गया थे, एक दम से, मैंने का, हाँ, सटक गया मेरा, ठीक है, say ng, ठीक है, sign conjection, convention, है न, हाँ, conjunction, ठीक है, sign convention क्या है, sign convention बड़ी interesting चीज है, सब ऐसा कोई मुश्किल काम नहीं है, अरे यह तो आपकी, एना, जनल नौलेज की बात है, यह point है, इससे अगर मैं R उपर चला, तो R positive हुगा, अगर मैं R नीचे आया, R negative हुगा, क्या खेल आपका, और सर मैं अगर यह यह चला गय और क्या, यह लिखने है बस, R plus, R minus, फोटो, क्या मुश्किल नहीं है, मैं इसको लिखवाता हूँ, देखो मैंने लिखवाएं ता पिशे ले चाले इतना, लेकिन अमने लिखवानी रमिर को नहीं लग रहा है, आपकी चेरे से आपको लिखवने की ज़रोत है, अरे अगर आप उपर जा रहे तो R plus ले ना, नीचे आ रहे तो R minus लोग है, इसको लिखवाना क्या है, ठीक है ना, अच्छा, अर जब तक क्विश्चन नहीं करोगा, आपको कैसे फील आएगी, हाँ, बहुत इंपर्टन बाद थी, सणने तो बहुत दम लगांगे बोला था इसमें, ठीक है पाता नहीं, मैंरपो तो लगानी, ऐसा ही आसान जाधा, अगर ऐसा एपील आदे तो बढ़िया, कॉश्चन यह, कॉश्चन है, ठीक पृण एट खर बाद और, पासिंधुत प्सिंधू फिफ वन कोमा बीश्यक्स, एंबेक्स 45 डिग्री अंमिः टीक नंव, इंग with x-axis and intercept intercept another line intercept another line 2x plus y-7 equal to 0 at q point find q and aq find q and aq of a question if you understand much if you want to write a question about the line has to go through to the world to tell you what the degree is for two things say from each other is equal to one of the line to y minus y minus 2 is equal to 1 into x minus 2 क्या ख्याल है बद पकड़ मागी से पहली बात को अपने कोई पता दल गा लाइन यह है ना लाइन जिसकी बारे में बात चल रही है वो क्या होगी x minus y इसको y को इदर उचका दू ठीक है ना और इसको इदर लियाओं तो minus is equal to में कितना minus 1 सही है सही है यह होगी लाइन है ना अच्छा यह अपनी कौन सी लाइन है यह कोई लाइन है जो 1,2 से पासाओ रही है अभी मैं इसका डागरम नहीं सोच रहा है आगे कहता है यह एक और लाइन है कौन सी लाइन 2x plus y minus 7 बच्चे ने दिमांग लगा लगा दो 2x plus y is equal to 7 कितने लोगों कोई याद है कि अगर यह c positive हो तो x और y का sign से आप photos हो सकते हो कितने लोगों को याद है x कैसा है positive y कैसा है इसका मतलब बिलकुल हाथ चल गए साब लोगों के एकदम बराबर है कि नहीं क्या ऐसा अब यह अगर लाइन है यह वलाइन कौन सी है यह वलाइन है 2x plus y is equal to 7 अगर यह 2x plus y is equal to 7 है तो हम लोगों को अभी अभी यह लाइन प्राप्त हुए है है कि नहीं अच्छा इसके अंदर अगर मैं आपने से किसी को विशेशन रोद करूंगी माइनस x plus y is equal to कितना 1 जाद है ने सी को positive करके सोचता हूं मैं सी को positive करके सोचता तो x negative और y positive second quadrant second quadrant cross करके जा रही है ना भी अच्छा second quadrant ऐसे भी तो cross करके जासती है कैसे बदा सवर यह यूई क्यों जाएगी आपको कैसे बजाल है अरे एक point ना 1,2 जिसमें से pass हो रही है 1,2 तो first quadrant में है नहीं है किते लोगों को यह बात पकड़ मैं है यह वन कोमट तो first quadrant में उधर से गुजार नहीं पड़ेगी second quadrant cut भी मार रहा हूं मैं तो यह वन कोमाट टू हो गया अच्छा यह वला point यह वला line कौन सी होगी यह वला line होगी कितनी X minus Y is equal to minus 1 रैट है ना अच्छा यह दोना जिस पर बिढ़ गए उसका नाम क्या है Q अच्छा क्यों भी दिखने लग दिखने लग आप अपने को धीरे जिरे अच्छा अब कानी मे इक्वेशन को सॉल करता हूँ आओ मेरे साथ सॉल कर आलो ना आप तो X minus Y is equal to 1 पहली एक्वेशन और दूसरी एक्वेशन कितनी है 2X plus Y is equal to 7 यह ना भई Y से Y cancel out हो गया दोना add होते ही कितना हो गया 3X is equal to 6 X is equal to 2 x कितना हो गया 2 X की देगे 2 रख दो तो Y is equal to minus 3 अरे होगे ना 2 minus 3 is equal to minus 1 अरे मैं आपके लिए तो दोड़ रहा हूँ और किसके लिए दोड़ रहा हूँ तो Q की value कितनी हागी Q की value कितनी हागी भाई लोगा Y equal to कितना होगा 3 3 हाँ plus 3 सारी 2 minus 3 सोच रहा हूँ ना तो अगला पॉइंट इसने क्या बोला find and AQ अच्छा वही तो मैं सोच रहा हूँ इसने A का दिया रही अच्छा इसने A के पार्म बदा है भाई यह A चमतकरी आदमी यह है क्या आपको लगता है AQ बदाना बहुत लंबा चोड़ा काम है अच्छा एक यू एक यू इस गड़ू कितना हो गया डिस्टेंस फार्मूला बता दो है ना क्या बहुत शांदर कोशन दे दो एक मिंट है अच्छा नहीं इस नहीं से क्यों लिखा है हाँ मैं शायद यह सूचके लिखा होगा जो मैं सोच रहा हूँ वह ही होगा एक मिंट के लिए ज़रा मैं दिमाग इसमें भी लग रहा मेरा क्या आप में से अगर किसी को एक चीज जोर समझ में आए तो थोड़ा सा अलग तरीकी बात है समझना ठीक है आप में से जिन लोगों का ब्रेइन इस तरह से भी रन हो सकता है उनके लिए ज़रा सोच रहों मैं है यह इस बच्छे ने तो नहीं लिखा लेकिन आप में से कही लोग सोच सकते हैं कि यह भी एक नया खटका है कि हमने अभी भी निकली थी यह लाइन यह लाइन निकली यह वाला पॉइंट हमारे पास में था 1,2 ठीक है और मेरा इंट्रेस्ट नहीं क्यों निकल ले मेरा कोई इंट्रेस्ट नहीं क्यों निकल ले मेरा कोई इंट्रेस्ट नहीं क्यों निकल ले मेरा कोई इंट्रेस्ट अम्हें यह बात जानता हूं कि मुझे इसा लगता है कि शैद यह बात ऐसे सोची गई होगी लेकिन इसने लिखी निया इसने वही कियो गया जो आप लोग सोच रहो क्या कि 1,2 है ठीक ना अच्छा मुझे यह पता चला है कि यह जोनमों की बीच की दूरी मेरको पता ही नहीं वो तो खुदी यह जानना चाहता है तो मैंने इसको आर माल लिया क्यार भईया आप तेयार हो जाओ अच्छा और सोचते हैं और और दिमाग लगाता है ब्रेन स्टॉर्मिंग करते हैं कि लोगों को पता है कि X is equal to में X1 plus R cos alpha था अच्छा X1 की जगे कितना लेलू 1 plus R की हाँ यह अलग लेवल की बाते कर रहा हूं मैं आप में से कई लोगों के लिए है पता हैं यह कितना होगा है 2 plus R by root 2 है ना अच्छा मतलब यह वाला थो पॉइंट है R दूरी पर यह होगा यह पॉइंट जो है यह पॉइंट जो है वो इस लाइन पे भी लाई करता है इस लाइन पे लाई करता है अगर इस लाइन पे लाई करता है तो इससे Satisfy करेगा थे ना अगर से Satisfy करेगा तो इवल लाइन कौनसी भाई लोगो 2x less कितना y is equal to 7 है एक यह नहीं अगर इवल लाइन 2x plus y is equal to 7 है तो मैं इस जगह लिखता हूँ, 2, x की जगह पर कितना, 1 प्लस r अपॉन कितना, root 2, plus में y की जगह पर कितना, 2 प्लस r अपॉन root 2, is equal to कितना, 7, क्या कहता हूँ, r की value सीधा, aq आएगा, aq, direct आएगा, direct, जो हम सोच सकते हैं, हाँ है न, एक मिन्ट तब तक आप में से कई लोग copy करेंगे, और हम जैसे लोग काम करते हैं जो, है न, करमठ अपनी हो जानते हैं, यह हो गया, 2, और यह कितना हो गया, 4, यह कितना हो गया, 3, इधर से यह कितना हो गया, 3, 2, r upon root 2, plus r upon root 2, बोले तो, 3 r upon root 2, क्या खेल है, is equal to कितना बचा था, 3, 3 से 3 कम कर दूं, तो r is equal to कितना हो गया, root 2, direct take you आया है, वहाँ पर a निकाल के क्यों आया है था, और अगर यह root 2 आ गया, तो कितने लोगों को पता दल गया, कि root 2 गया, x क्या हो गया, so x is equal to हो गया, x is equal to, रग दूं यहां पर, तो 1 plus कितना, root 2 upon root 2, बोल 3, क्या point 2 कमा थी आया है था किया, क्या feel है, बढ़ी है न, अलग तरगी चीज़े एकदम, अशेश कल, इसमें कोई doubt नहीं मेरे को, लेकिन कितना लोगों को यह समझ में आया, कानी, कानी पकड़ में, काम बनता है न,